Hello guys, welcome back to my YouTube channel. मैं हूं आपका अपना ACHIN REXWAL और गाइस आज हम रिव्यू कर रहे हैं Honda Amaze second generation का। ये आप इसकी कार की देख रहे हैं, आप Honda Amaze S variant में देख रहे हैं। और इसकी डायमेंशंस की बात की जाए तो three point nine nine metre की लेंथ है, one point six nine metre की विड्थ है, वन पॉइंट फाइव मीटर की हाइट है, वन सेवेंटी एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस है, टू पॉइंट फाइव मीटर की व्हील बेस है, नाइन हंड्रेड के जी का कर्व वेट मिलेगा आपको, turning radius four point seven metre का मिलेगा। ये आप इसके हेडलैम्प्स देख रहे हैं, front grille almost mini Accord लगती है Honda Amaze. Front look back look में बिल्कुल मिनी Accord जैसी है। और इसमें आपको फाइव कलर्स मिलेंगे। ये आप देख रहे हैं लूनर सिल्वर, और इसके अलावा आपको मिलेंगे white orchid pearl, radiant red, golden brown, metallic steel, modern steel sorry in metallic. ये इसके O R V Ms, indicator L E D mounted, ये tyres one seventy five sixty five R fourteen, fourteen inch का आपको रिम मिलेगा, one seventy five M M का आउटर डायमीटर मिलेगा और sixty five M M का आपको प्रोफाइल मिलेगा। ये आप इसकी साइड प्रोफाइल देख रहे हैं। शार्क फिन एंटीना मिलेगा आपको, ये आप पेट्रोल वेरिएंट देख रहे हैं i-vtec, इसकी रियर प्रोफाइल। आइए एक बार बूट खोल के देख लेते हैं। यहाँ पे आपको मिलेगा चार सौ बीस लीटर्स का बूट स्पेस और यहाँ पे स्पेयर व्हील और कुछ टूल्स। ये अनदर साइड प्रोफाइल। आइए एक बार रियर कैबिन देख लेते हैं कार का। डुअल टोन कलर में आपको इंटीरियर मिलेगा। ये रियर डोर पैनल, यहाँ पे आपको डोर हैंडल्स मिलेंगे, पावर विंडो, कुछ स्पेस मिलेगी, बोतल होल्डर और स्पीकर, और कुछ ऐसी आपको रियर सीट्स मिलेंगी। और आफ्टर मार्केट मैट्स, काफ़ी अच्छे मैट्स हैं। यहाँ पे आपको पावर आउटलेट मिलेगा, ट्वेल्व we का सॉकेट, और रियर सीट में आपको आर्मरेस्ट मिलेगा। आर्मरेस्ट के अंदर आपको टू टू बोतल होल्डर्स मिलेंगे और कुछ ऐसा देखने को मिलेगा आपको Honda Amaze का डुअल टोन में डैशबोर्ड इंटीरियर। यहाँ पे रीडिंग लाइट्स। आइए एक बार फ्रंट कैबिन में और चल के देख लेते हैं। ये आप देख रहे हैं डोर साइड डोर पैनल।
यहाँ पे power window controls, lock unlock button, O R V Ms control, O R V M fold button. यहाँ पे आपको स्पीकर और कुछ स्पेस मिलेगा बोतल होल्डर के साथ। और ये आप देख रहे हैं थ्री स्पोक में स्टीयरिंग व्हील। यहाँ पे आपको हेडलाइट बीम कंट्रोल का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे फ्यूल ओपन का ऑप्शन और बॉनट ओपन का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आपको बूट ओपन का ऑप्शन मिलेगा। पेडल्स और मैनुअली एडजस्टेबल आपको ड्राइवर सीट मिलेगी। ये आप देख रहे हैं इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो आपको बताएगा, काफ़ी स्पोर्टी लुक में मिलेगा आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, जो आपको बताएगा R P M, speed, fuel indication, running, trip A, trip A average thirteen point three K M P L की एवरेज दे दी है। ट्रिप बी, ट्रिप बी की average ninety seven, range, distance to empty. और कुछ आपको इंडिकेशंस लाइट मिलेंगी। इंजन टेम्परेचर का आपको इसमें ऑप्शन नहीं मिलेगा। और यहाँ पे कुछ कंट्रोल्स म्यूजिक सिस्टम के, infotainment controls, wiper controls, headlight controls, A C vent blowers. और ये आप देख रहे हैं इंफोटेनमेंट सिस्टम जो आपको देगा Bluetooth, U S B, aux, radio, F M. यहाँ पे ए सी कंट्रोल्स। और यहाँ पे आपको मिलेगा ट्वेल्व we का सॉकेट और U S B charging point one ampere के साथ। यहाँ पे टू कप होल्डर। और ये आपको मिलेगा फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन। यहाँ पे हैंड ब्रेक और कुछ स्पेस मिलेगा आपको यहाँ पे।
ग्लो बॉक्स, काफ़ी अच्छा खासा स्पेस मिलेगा आपको ग्लो बॉक्स में। ये कुछ another side door panel, sun visor with vanity mirror, driver side sun visor. आइए एक बार बॉनेट खोल के देख लेते हैं कार का। और ये आप देख रहे हैं i V tech petrol engine one point two litre में बारह सौ सीसी का आपको ये इंजन मिलेगा। Single head over cam shaft मिलेगी इसमें आपको, ए बी एस सिस्टम मिलेगा। गाइस ये प्रोड्यूस करता है eighty nine B H P brake horse power at six thousand R P M और one hundred ten N M torque at four four hundred forty eight hundred R P M और fifteen to seventy K M P L की माइलेज देती है सिटी टू हाईवे में। अभी वैसे मैंने आपको लाइव में थर्टीन पॉइंट थ्री की एवरेज दे दी है, बट हाँ अप्रॉक्स अगर आप डेली रनिंग की कार है तो फिफ्टीन टू सेवनटीन दे देगी मैक्स। एक बार बोनट बंद कर लेते हैं।
वो दिखा दो हजार रुपये इतनी।
तो गाइज अब समय आ चुका है वीडियो को यहाँ पे ये एंड करने का। Till then like share subscribe करें और मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Tata bye bye see you.